So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करेंगे indiabulls housing finance के बारे में। So guys, indiabulls housing finance को अगर देखा जाए तो इसमें एक बड़ा फॉल आ सकता है। गाइस, यहाँ पर कई सारे लोग डिविडेंड को देखकर ख़रीदने के लिए यहाँ पर कह रहे हैं। यहाँ पर डिविडेंड भले ही स्टॉक में ज़्यादा मिल रहा हो, बट जिस तरीके से स्टॉक में लेवल्स यहाँ पर क्रिएट हो रहे हैं, जिस तरीके से लेवल्स बन रहे हैं, उनको देखकर तो ये लगता है कि स्टॉक में एक बड़ा फॉल आ सकता है। तो गाइस, बिल्कुल स्टॉक में एक बड़ी गिरावट आ सकती है। यहाँ पर डिविडेंड के चक्कर में काफ़ी लोग पड़े हुए हैं। तो गाइस, काफ़ी कुछ बातें होंगी, काफ़ी डाउट्स यहाँ पर क्लियर हो गए, डिविडेंड कब मिलेगा, ये सब बातें इस वीडियो में होने वाली है। वीडियो को स्टार्ट करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के लेटेस्ट न्यूज़ के लिए। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट और चलते हैं indiabulls के ऊपर। सो गाइस, बात करें indiabulls housing finance की तो स्टॉक किस लेवल पे क्लोजिंग इसने दी थी? एक सौ सत्रह रुपये साठ पैसे के प्राइस पे स्टॉक ने क्लोजिंग दी थी तेरह मई को। और गाइस, वही अगर देखा जाए तो स्टॉक कितना गिरा है तो एक रुपये जीरो पाँच पैसे तक स्टॉक में एक फॉल हमें देखने को मिला है ज़ीरो पॉइंट एटी एट परसेंट के हिसाब से। सो गाइस, स्टॉक में तो गिरावट तो आई है और वही अगर देखा जाए अपसाइड डाउन स्टॉक में काफ़ी ज़्यादा हुए हैं। एक सौ इक्कीस रुपये पे स्टॉक ओपन हुआ था तेरह मई को और एक सौ पच्चीस रुपये पचास पैसे का हाई भी लगाया था और एक सौ सोलह रुपये का इसने लगाया था लो। और बात करें मार्केट कैप की, 5.55 थाउजेंड करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। और वही अगर बात करें पी रेशियो तो 4.58 का पी रेशियो और डिविडेंड देता है स्टॉक 7.65%। तो गाइस, इसे हम एक डिविडेंड स्टॉक भी कह सकते हैं। सो गाइस, बात करेंगे अब इसके चार्ट की। चार्ट में अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं यहाँ पर एक पैटर्न बनता हुआ नज़र आ रहा है। इस पैटर्न को कुछ हम इस तरीके का भी बना सकते थे, एक राइजिंग वेज पैटर्न भी यहाँ पर हो सकता है। यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक में कई जगहों पे रेजिस्टेंस है और यहाँ पर बिल्कुल सपोर्ट लेता हुआ स्टॉक अपसाइड डाउन मोमेंटम करके काफ़ी यहाँ पर साइडवेज चल रहा था, एक राइजिंग वेज पैटर्न बना रहा था। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो स्टॉक में एक ब्रेकआउट भी मिला, स्टॉक सस्टेन करने के लिए ऊपर भी आया और यहाँ से सीधा जा रहा है नीचे की ओर। सो गाइस, यहाँ पर वन वीक के टाइम फ्रेम पर हम बात कर रहे हैं इस स्टॉक के बारे में। यहाँ पर एक फॉल क्लियरली आ सकता है, एक बड़ा फॉल यहाँ पर आएगा। यहाँ पर देखा जाए तो स्टॉक सेवेंटी एट रुपीज़ तक आ सकता है, जो इसका लो है प्रीवियस।
तो यहाँ पर बिल्कुल गिरावट की जो आसार है इसमें दिखाई दे रहे हैं। वही गाइस यहाँ पर किस लेवल पे स्टॉक सपोर्ट ले सकता है, तो यहाँ पर अगर आप देखोगे काफ़ी बड़ा फॉल हमें इस शेयर में देखने को मिला है। काफ़ी तगड़ा स्टॉक गिरा है। फिर यहाँ पर कुछ इस तरीके के पैटर्न्स बन रहे हैं, इसे हम एक इन्वर्टेड पॉल एंड फ्लैग भी कह सकते हैं और उसी की बदौलत हमें इसमें गिरावट भी देखने को मिली है। तो गाइस यहाँ पर हम उम्मीद कर सकते हैं जो इसका प्रीवियस लो है तो यहाँ पर ये सपोर्ट लेके एक जंप लगा सकता है। सो गाइस ऐसा हम अनुमान लगा सकते हैं, बट स्टॉक को अच्छे से स्टडी करना चाहिए जब तक ये स्टॉक यहाँ पर सपोर्ट नहीं लेता। अगर ब्रेकडाउन दे देता है तो काफ़ी बड़ा नुकसान हो सकता है, इसलिए वेट करो और सपोर्ट लेने लेने का, का और यहाँ से स्टॉक ऊपर की ओर जा सकता है। सो गाइस अब बढ़ते हैं आगे। बात करें वॉल्यूम्स की तो तगड़े वॉल्यूम्स देखने को मिले हैं। हालांकि परसों के दिन की अगर मैं बात करूं तो सेवन करोड़ के आसपास यहाँ पर ट्रेड वैल्यू हमें देखने को मिली है। 64 लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी हमें देखने को मिला है। यहाँ पर वॉल्यूम काफ़ी तगड़ा देखने को हमें मिला था। और बात करें अगर कल की तो दो करोड़ का ट्रेड वैल्यू और 27 लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी देखने को मिला है। कहीं ना कहीं लोगों ने यहाँ पर खरीदारी भी की है और बिकवाली भी। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े यहाँ पर प्योर पॉजिटिव है स्टॉक को लेकर, क्योंकि 43% जो लोग हैं वो यहाँ पर बाय करने के लिए कह रहे हैं। गाइस बाय करने के लिए कहा जा रहा है, 7% लोगों की ओर से यहाँ पर सेल करने के लिए कहा जा रहा है और बच जाते हैं 50% लोग जो कह रहे हैं यहाँ पर होल्ड करने के लिए। गाइस यहाँ पर अगर देखा जाए तो ऑलमोस्ट 93% जो लोग हैं यहाँ पर बायर्स और होल्डर्स को मिला के 93% जो लोग हैं स्टॉक में पॉजिटिव है। तो गाइस ये आंकड़े ऐसे क्यों है? टेक्निकल्स तो स्टॉक के ख़राब है, बट ये आंकड़े क्यों? तो बात करें डिविडेंड की तो स्टॉक दे रहा है डिविडेंड, इंटरिम डिविडेंड दे रहा है नौ रुपये के आसपास। स्टॉक पिछले कई सालों से डिविडेंड देता आया था और वही अगर बात करें तो 2021 में भी इसने 28 मई 2021 को भी डिविडेंड दिया था नौ रुपये का, और आने वाले टाइम में भी ये डिविडेंड दे सकता है। सो गाइस यहाँ पर indiabulls हाउसिंग में काफ़ी कुछ चीज़ें थी जो मैंने आपके साथ शेयर की। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.